NEET 2022 के बच्चों, ज़्यादातर बच्चे अब भी आस में बैठे हुए हैं कि नीट पोस्टपोन हो जाए। आपकी मांग बिल्कुल जायज़ है बच्चों, आपकी जो बातें थी हमने भी आगे बढ़ाई है, हमने भी वॉइस रेज किया है आपके फेवर में Postponment को लेकर के, क्योंकि आपकी डिमांड बिल्कुल सही है, क्योंकि एग्ज़ाम को कुछ ही दिन हुए, आपके पास टाइम नहीं था ज़्यादा पढ़ने का, सी यू ई टी एग्ज़ाम भी आपके साथ के साथ हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम्स तो हैं और आपकी बात आगे गई है। बच्चों ने ट्विटर पे काफ़ी ट्वीट्स किए, उसके बाद बच्चों ने कैंडल मार्च भी किया, तो ये सारी चीज़ें आपने की है एंड अथॉरिटीज़ तक बात आपकी गई है बच्चों। कुछ बच्चों के अभी मेल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि वो HUNGER STRIKE पे बैठ रहे हैं, तो मैं आपसे ये कहूँगी बच्चों कि प्लीज़ ये काम आप ना करें, ये आपके हेल्थ को इफेक्ट कर सकता है और ऐसी कोई श्योरिटी नहीं है क्योंकि कोई ऑफिशियली नोटिस नहीं आई है कि Postponment होगी या नहीं होगी, तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि नहीं ही होगी। तो आप अपने हेल्थ को ख़राब मत कीजिए, क्योंकि अगर एग्ज़ाम हुआ तो आपको एग्ज़ाम में बैठना पड़ेगा, है ना, और अगर आप बीमार हो गए तो आप एग्ज़ाम कैसे दोगे। जो भी तैयारी है आपकी उसमें आप एग्ज़ाम बेहतर से बेहतर देने की कोशिश करो। देखो ऑनलाइन ट्वीट कर देना विच इज़ फाइन, आपको उसमें पाँच मिनट लगते हैं, राइट, उसमें आपका ना टाइम वेस्ट होता है ना ज़्यादा आपको परेशानी होती है। लेकिन आप फिजिकली कहीं बैठ करके HUNGER STRIKE करोगे तो वो आपका हेल्थ खराब, आप स्टूडेंट हो, आपको HUNGER STRIKE नहीं करना है, राइट। तो मैं आपसे यही सजेस्ट करूँगी कि जो बच्चे ये करना चाहते हैं प्लीज़ ना करें। ट्विटर पे ट्रेंड हो चुका है, सारी बातें वहाँ तक गई हैं। If they have to postpone the exam they will, if they don't have to तो आपका एग्ज़ाम होगा। और देखो दो अटेम्प्ट्स के लिए भी बातें चल रही हैं, पता नहीं हो सकता है कि दो अटेम्प्ट्स भी आपको मिल जाए, लेकिन अभी तक का फैक्ट यही है कि सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई आपका एग्ज़ाम है और एडमिट कार्ड आने के अब चांसेस भी हैं कि दो चार दिन में आपका एडमिट कार्ड भी रिलीज़ हो जाएंगे। तो इसमें आप अपने हेल्थ का ध्यान रखें। एनसीईआरटी जो है आपका की है, एनसीईआरटी को जम के पढ़िए। अब आप ये सोचोगे कि दस दिन में कैसे होगा, कुछ तो होगा। जो इजी चैप्टर्स हैं, यानी कि जो इजी भी है और जिनका वेटेज भी है, उसको पढ़ना शुरू कर दो, कुछ तो स्कोर करोगे। जैसे इजी चैप्टर्स रिवाइज किया, उसके फटाफट कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख लिए, दिमाग में कुछ तो रहेगा। अभी से कोशिश करो, दस दिन भी बचे हुए तो आप बहुत कुछ इसमें हासिल कर सकते हो। और अगर आपने पढ़ा हुआ है तो वेल एंड गुड, पढ़ा हुआ है तो आपको थोड़ा सा और रिवाइज करना है, मॉक टेस्ट देने हैं, पी वाई क्यूज देने हैं। ये काम मैं, मैं तो सजेस्ट करूँगी कि आप ना करें, ठीक है बच्चों। कोई भी अपडेट होगी तो आपको चैनल पे मिल जाएगी, इसलिए चैनल को subscribe करके रखिए। All the very best.